दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं तुरई की मसालेदार सब्जी की recipe. सिंपल मसालों से बहुत ही मज़ेदार सब्जी बनती है और इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे भी तुरई की सब्जी बहुत पसंद से खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये 700 ग्राम तुरई ली है, इसे नेनुआ या घेवड़ा भी बोलते हैं। तो इनको हमने अच्छे से धुल लिया है। अब इनको हम छील लेंगे। तुरई कोमल और ताज़ी होगी तो उसमें पानी ज़्यादा होगा और उसकी सब्जी अच्छी बनेगी। तो तुरई लेते समय इस बात का ध्यान रखिएगा। सारे तुरई को हमने छील ली है, छिलकों को हम हटा देंगे और चाहे तो आप इनको एक बार और धुल लीजिएगा। अब तुरई को हम काट लेंगे। आप चाहे तो इनको गोल गोल या लंबा लंबा जैसे भी काटते हो काट लीजिएगा, लेकिन थोड़ा मोटा रखिएगा तो खाने में अच्छे लगते हैं। मैंने इनको डेढ़ इंच की लंबाई में काटा है और उसके बाद हम इनके चार भाग कर लेंगे। इस तरह से तुरई जल्दी कट जाती है और ये खाने में भी अच्छे लगते हैं। अब हमने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें आधा चम्मच जीरा, दो पिंच हींग ऐड कर देंगे और जीरा चटक जाने पर हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इनको एक से दो मिनट तक भून लेंगे। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट की जगह अदरक लहसुन को बारीक काट कर डाल सकते हैं। इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए तो इनको हम थोड़ी देर भून लेंगे। हल्का भून जाने पर हम इसमें टमाटर डाल देंगे। एक टमाटर को हमने बारीक काट कर ली है। इनको मिला लेंगे और मिलाने के बाद अब हम इसमें कटी हुई तुरई डाल देंगे। अब तुरई को तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। इससे तुरई और टमाटर भून भी जाएंगे और हल्के गल भी जाएंगे। भूनते समय ही तुरई में हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे तो तुरई काली नहीं पड़ेगी, ग्रीन रहेगी। इनको भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन मसालों को बढ़िया से मिला लेंगे और थोड़ी देर इनको भूनेंगे। और देखिए तुरई में अच्छा सा कलर आ गया है, तुरई पानी भी छोड़ने लगी है। तो इनको हम कवर करके दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। और देखिए इस सब्जी में हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, बस इनको धीमे आंच पर पकाया है। तो तुरई ने काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है। और सब्जियों के मॉइस्चर से जो हम सब्जी बनाते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है।
अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको मिलाने के बाद गैस ऑफ कर देंगे। इस तरह से तुरई की सब्जी बहुत ही लाजवाब बनती है। इनको आप चपाती के साथ खाइए या चावल के साथ। झटपट बनने वाली मज़ेदार सब्जी है, तो ट्राई करिए और अपने सुझाव कमेंट में ज़रूर दीजिए। और recipe ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।